नमस्कार दोस्तों, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों ये समय हमारी daily current affairs की वीडियो का। तो चलिए आज 30 अगस्त की जो महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरें हैं उनको देख लेते हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों, आज जिन विद्यार्थियों की यूपी पुलिस की परीक्षा थी उनको सफलता की अग्रिम शुभकामनाएं, और जिनकी कल है, आखिरी चरण में जिनकी परीक्षा है, उनको भी सफलता की अग्रिम शुभकामनाएं। आप लोग अच्छे से परीक्षा दीजिए और ईश्वर करे आप सभी सफल हों। तो चलिए आज 30 अगस्त की महत्वपूर्ण खबरों को देख लेते हैं। आज की पहली खबर है, हाल ही में अंडर 20 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? तो अंडर 20 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप, ठीक है, तो ये जीता है बांग्लादेश ने। ठीक है, अंडर 20 सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? बांग्लादेश ने जीता है, याद रखिएगा। दूसरी महत्वपूर्ण खबर है आज की, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत की दूसरी बैलिस्टिक मिसाइल परमाणु पनडुब्बी आईएनएस अरिघात को कहां पर भारतीय नौसेना में शामिल किया है? तो ये शामिल किया है विशाखापत्तनम में। ठीक है, तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत की दूसरी बैलिस्टिक मिसाइल परमाणु पनडुब्बी आईएनएस अरिघात, याद रखिएगा, आईएनएस अरिघात जो है बैलिस्टिक मिसाइल परमाणु पनडुब्बी है, तो इसे भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है विशाखापत्तनम में। ठीक है, आज की तीसरी महत्वपूर्ण खबर है, संस्कृत विद्यालयों के सभी छात्रों को छात्रवृत्ति देने की योजना किस राज्य सरकार ने की है? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। क्या है? संस्कृत विद्यालयों के सभी छात्रों को छात्रवृत्ति देने की योजना उत्तर प्रदेश सरकार ने किया है। ठीक है, चलिए चौथी महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। आज की चौथी खबर है, अगस्त 2024 में जारी की गई हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो गौतम अडानी। ठीक है ना, अगस्त 2024 में जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट 2024 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? गौतम अडानी है। ठीक है, देखिए आज की पांचवी महत्वपूर्ण खबर है, हाल ही में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया गया है। ठीक है ना, 29 अगस्त के दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब यह क्यों मनाया जाता है, आप हमें कमेंट करके बताइए कि 29 अगस्त को खेल दिवस क्यों मनाया जाता है। ठीक है, चलिए छठी महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में सीएए के तहत नागरिकता पाने वाले पाकिस्तानी ईसाई जोसेफ फ्रांसिस ए परेरा किस राज्य के पहले निवासी बने हैं? तो ये बने हैं गोवा के। ठीक है ना, सीएए के तहत नागरिकता पाने वाले पाकिस्तानी ईसाई जोसेफ फ्रांसिस ए परेरा किस राज्य के पहले निवासी बने हैं? तो गोवा के बने हैं। ठीक है ना, सातवीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। देखिए इसकी चर्चा हमने कल भी किया था आपसे। फतेमेह मोहजेरानी किस देश की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन बनी है? तो वो ईरान की बनी है। कौन? फतेमेह मोहजेरानी किस देश की पहली महिला गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन बनी है? तो ईरान की बनी है। याद रखिएगा, यह ईरान के लिए बहुत बड़ी बात है कि किसी महिला को गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन का दर्जा दिया गया है। तो फतेमेह मोहजेरानी का नाम याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आठवीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। इसकी भी चर्चा कल हमने किया था। तेगवीर सिंह माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के एशियाई बन गए हैं। माउंट किलिमंजारो किस देश में स्थित है? तो देखिए यह स्थित है तंजानिया में, ठीक है, तंजानिया अफ्रीका में है। तेगवीर सिंह माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के एशियाई बन गए हैं। तो ये कितनी उम्र में चढ़े हैं? 5 वर्ष के हैं ये, केवल ओनली 5 ईयर ओल्ड, ठीक है, 5 वर्ष के हैं तेगवीर सिंह और ये रोपड़ पंजाब के रहने वाले हैं। इन्होंने किलिमंजारो को फतेह किया है जो तंजानिया में स्थित है, ठीक है। चलिए नवी महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित 17वें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान ओलंपियाड में टीम इंडिया ने कितने पदक जीते हैं? तो देखिए कहाँ हुआ है खगोल विज्ञान ओलंपियाड? ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में हुआ है और इसमें टीम इंडिया ने 5 पदक जीते हैं, 1 स्वर्ण और 4 रजत, ठीक है। तो ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित 17वें अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान ओलंपियाड में टीम इंडिया ने 5 पदक जीते, 1 स्वर्ण और 4 रजत पदक, ठीक है ना। चलिए 10वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। दुनिया में पहली बार कितने देशों में फेफड़ों के कैंसर के टीके का परीक्षण शुरू हुआ है? देखिए बहुत बड़ी उपलब्धि है विज्ञान की। अगर ये सफल हो जाता है तो समझिए कि बहुत लोगों की जान बचाई जा सकती है। दुनिया में पहली बार कितने देशों में फेफड़ों के कैंसर के टीके का परीक्षण शुरू हुआ है? तो 7 देशों में शुरू हुआ है, Britain, America, Spain, Germany, Hungary, Poland और तुर्की में, ठीक है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा कहीं। और अगर नोट न कर पाइएगा तो इन तथ्यों की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड कर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप जाके टेलीग्राम चैनल पे ये पीडीएफ पड़ी हुई है, वहां से इसे आईजीटी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए 11वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। गुरुग्राम में आयोजित 61वीं राष्ट्रीय ओपन शतरंज प्रतियोगिता किसने जीती है? तो यह जीती है कार्तिक वेंकट रमन ने, ठीक है ना।
कार्तिक वेंकट रमन ने गुरुग्राम में आयोजित 61वीं राष्ट्रीय ओपन शतरंज प्रतियोगिता जीती है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है, इसमें दो प्रश्न बन सकता है। एक तो यही कि किसने जीती है 61वीं राष्ट्रीय ओपन शतरंज प्रतियोगिता, और दूसरी ये कि यह प्रतियोगिता आयोजित कहाँ हुई, तो ये गुरुग्राम में आयोजित हुई, ठीक है ना। चलिए 12वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत कितने नए औद्योगिक स्मार्ट शहरों को मंजूरी दी? तो वह 12 है, ठीक है ना। 12 इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी बनाने के लिए सरकार ने राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत मंजूरी दिया है। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर नोट करिएगा और इंपॉर्टेंट भी लिख लीजिएगा। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम के तहत कितने नए इस औद्योगिक स्मार्ट शहरों को मंजूरी दी है? तो 12, ठीक है। 12 नए इंडस्ट्रियल स्मार्ट सिटी या औद्योगिक स्मार्ट शहर बनाने के लिए सरकार ने मंजूरी दिया है, ठीक है। 13वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। इसकी चर्चा हमने कल भी किया था। महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 21 वर्ष किस राज्य ने निर्धारित किया है? तो वह हिमाचल प्रदेश ने निर्धारित किया है, ठीक है ना। महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु मतलब अब 21 वर्ष से कम उम्र की महिलाओं का विवाह वर्जित कर दिया गया है, ठीक है ना। तो हिमाचल प्रदेश ने यह किया है, ठीक है। 14वें महत्वपूर्ण तथ्य की तरफ चलते हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने अपशिष्ट प्रबंधन में विफलता के लिए किस राज्य पर 1000 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो यह है पंजाब में, ठीक है। आप अक्सर जो है ठंडियों में सुनेंगे कि पंजाब की पराली जलने से दिल्ली का वातावरण प्रदूषित हो गया है, ऐसी खबरें लगातार आती हैं। तो एनजीटी ने जो है अपशिष्ट प्रबंधन में विफलता के लिए पंजाब राज्य पर 1000 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। एनजीटी का गठन कब हुआ था? 2010 में, ठीक है। तो एनजीटी ने पंजाब पे 1000 करोड़ का जुर्माना लगाया है, ठीक है। 15वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच नौसेना स्तर पर सहयोग को मजबूत करने के लिए कहां पर बैठक हुई है? तो नई दिल्ली में हुई है, ठीक है। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच नौसेना स्तर पर सहयोग को मजबूत करने के लिए बैठक कहां हुई? तो नई दिल्ली में हुई है। 16वीं महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में मनु भाकर शूटिंग रेंज का उद्घाटन कहां पर हुआ है? तो वह ग्वालियर में हुआ है, ग्वालियर मध्य प्रदेश में, ठीक है। क्या है मनु भाकर शूटिंग रेंज? अब मनु भाकर में के बारे में आप जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो ओलंपिक से संबंधित जो हमारी वीडियो पड़ी हुई है आप उसमें विस्तार से इनके बारे में जान सकते हैं। जो सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है वो हम आपको बता देते हैं कि भारत की एक इसी एक ओलंपिक में 2 पदक जीतने वाली ये पहली मतलब भारतीय है, एक ओलंपिक में 2 पदक जीतने वाली, ठीक है ना। तो मनु भाकर है वो, और यह जो है ग्वालियर मध्य प्रदेश में इनके नाम से एक शूटिंग रेंज बनाया गया है। और मनु भाकर के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी ओलंपिक स्पेशल की जो वीडियो है उसको जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए, इस बार के ओलंपिक में इन्होंने 2 पदक जीता था, ये ध्यान रखिएगा, 2 पदक मनु भाकर ने इस बार के ओलंपिक में जीता था, ठीक है। चलिए 17वें महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में रिलायंस समूह ने कौन सा एआई सूट लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है जियो ब्रेन के नाम से, ठीक है। रिलायंस समूह ने कौन सा एआई सूट लॉन्च किया है? तो जियो ब्रेन के नाम से लॉन्च किया है इसने। चलिए 18वीं और आखिरी महत्वपूर्ण खबर की तरफ चलते हैं। 8वां धर्म धम्म सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो यह अहमदाबाद गुजरात में हो रहा है, ठीक है। 8वां धर्म धम्म सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो यह अहमदाबाद गुजरात में हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको जरूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की महत्वपूर्ण 18 खबरें, ये हमारे daily current affairs का हिस्सा थी। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों अगर आप इन तथ्यों की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। टेलीग्राम चैनल पर daily current affairs की पीडीएफ एज पड़ी है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए मैटर के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।